तो देखिए, हम लोगों ने जब महाराणा कुंभा पढ़ा था तो उसमें हमने पढ़ लिया था कि महाराणा कुंभा के बेटे का नाम था रायमल, ठीक है। और इन्हीं रायमल का बेटा है कौन? महाराणा सांगा, जिन्हें हम संग्राम सिंह भी कहते हैं। रायमल का जो शासनकाल रहा वह चौदह सौ अड़सठ से पंद्रह सौ नौ ईस्वी का रहा है। और चौदह सौ तिरपन में, चौदह सौ तिरपन में ही आवल बावल की संधि होती है, जिसमें महाराणा कुंभा के जो बेटे हैं रायमल, इनका विवाह श्रृंगार देवी से होता है, जो कि मारवाड़ के राव जोधा की बेटी थी। इनसे विवाह होता है और इनसे ही रायमल के ही बेटे हैं पृथ्वीराज सिसोदिया, राणा सांगा और जयमल, ठीक है। तो रायमल की जो पत्नी थी श्रृंगार देवी, इन्होंने चित्तौड़ में घोसुंडी तालाब बनवाया था, एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है। और रायमल ने चित्तौड़ में ही अद्भुत शिव मंदिर बनवाया था। और देखिए पंद्रह सौ नौ ईस्वी में ही बिजली गिरने से रायमल की मृत्यु हो जाती है और इनके बाद जो शासक बनेंगे, महान शासक राणा सांगा बनेंगे, जबकि रायमल के बड़े बेटे पृथ्वीराज सिसोदिया थे। तो संग्राम सिंह राणा सांगा क्यों बनते हैं, तो उनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो देखिए रायमल के पुत्र हैं पृथ्वीराज सिसोदिया, संग्राम सिंह और जयमल। पृथ्वीराज सिसोदिया, जिन्हें हम उड़ना राजकुमार के नाम से जानते हैं, क्योंकि यह बहुत तेज गति से दौड़ते थे, ऐसा मानिए कि घोड़े की तरह दौड़ते थे, इसीलिए इन्हें उड़ना राजकुमार जो है कहा जाता था, ठीक है। तो पृथ्वीराज सिसोदिया जो कि बड़े बेटे थे और राणा सांगा जो छोटे बेटे थे। अब क्या होता है कि एक भविष्यवाणी हो जाती है कि मेवाड़ के शासक जो है रायमल के बाद संग्राम सिंह ही बनेंगे, राणा सांगा ही बनेंगे। तो ये सब सुनकर जो है पृथ्वीराज सिसोदिया और जयमल जो है उनको परेशानी तो होगी, क्योंकि यहाँ पर किसको बनना है मेवाड़ का शासक? पृथ्वीराज सिसोदिया को, क्योंकि राजपूतों में जो सबसे बड़ा बेटा होगा उसी को बनाया जाएगा। लेकिन भविष्यवाणी क्या कह रही थी कि राणा सांगा जो है वह मेवाड़ के शासक आगे चलकर बनेंगे। तो यहाँ तीनों में ही संघर्ष होता है और इसी संघर्ष के दौरान जो है संग्राम सिंह जो कि छोटे थे बेटे, वो क्या करते हैं, इनसे बचकर जो है अजमेर चले जाते हैं, ठीक है। और उसके बाद पंद्रह सौ नौ ईस्वी में इन सबको हरा कर पराजित करके राणा सांगा जो है वह मेवाड़ के शासक बनते हैं। तो दरबारी जो शिल्पी हैं वो कौन है रायमल के? अर्जुन है, याद रखिएगा। दरबारी विद्वान गोपाल भट्ट और महेश हैं। तो एक एक पॉइंट जो है वो आपको रटा होना चाहिए।
तो सबसे पहले है पृथ्वीराज सिसोदिया। तो देखिए पृथ्वीराज सिसोदिया जिन्हें उड़ना राजकुमार के नाम से जाना जाता है और इनकी पत्नी का नाम था ताराबाई। अब इनकी जो पत्नी ताराबाई हैं और पृथ्वीराज सिसोदिया एक बार अजमेर घूमने जाते हैं और अजमेर में अजय राज के द्वारा जो बनवाया गया अजय मेरू दुर्ग, वहां पर ताराबाई की नजर पड़ती है। पृथ्वीराज सिसोदिया के द्वारा उस अजय मेरू दुर्ग की क्या करवाई जाती है, मरम्मत करवाई जाती है और उसके बाद पृथ्वीराज सिसोदिया उसी अजय मेरू दुर्ग का नाम बदलकर अपनी पत्नी तारा के नाम पर रख देते हैं तारागढ़। तो आपने सुना है कि अजमेर में तारागढ़ है, तो वही है यह अजय मेरू दुर्ग के नाम पर था पहले और बदलकर इसका नाम रख गया तारागढ़। ठीक है, यहां तक आपको समझ में आया होगा। पत्नी ताराबाई के नाम से अजय दुर्ग का नाम तारागढ़ रखा। पृथ्वीराज सिसोदिया का बहनोई था राव जगमाल देवड़ा। इनकी बहन थी आनंदाबाई, उनका पति था राव जगमाल देवड़ा। इसके द्वारा पृथ्वीराज सिसोदिया को जहर दे दिया जाता है और इसे मार दिया जाता है। ठीक है, छतरी इनकी कुंभलगढ़ में बनी हुई है, बारह खंभों की छतरी है। उत्तराधिकार संघर्ष में सांगा जो है वह विजयी रहे थे। इनका शासनकाल है 1509 ईस्वी से 1528 ईस्वी। तो इनका वास्तविक नाम था संग्राम सिंह और ये राणा जो रायमल थे उनके छोटे बेटे थे। इनके शासनकाल में देखिए मेवाड़ जो है वो अपनी शक्ति के एकदम चरम उत्कर्ष पर पहुंच गया था। इन्होंने सभी राजपूत राज्यों को संगठित किया था और उनको एक ही छत्र के नीचे लेकर आए थे। ठीक है, और ये पराक्रमी योद्धा थे। इन्होंने दिल्ली, गुजरात, मालवा, यहाँ तक कि जो मुगल बादशाह थे अकबर थे, इनके सॉरी मुगल बादशाह जो बाबर था उनके आक्रमणों से अपने राज्य की बहादुरी से रक्षा की थी। इनके शरीर पर देखिए 80 घाव थे, 80 घाव के लिए जाने जाते हैं, फिर भी ये बड़ी वीरता से जो है युद्ध करते रहे थे और इसीलिए इनको जाना जाता है राणा सांगा को इनकी वीरता और उदारता के लिए। तो देखिए 1509 से 1528 इनका शासनकाल है। इनका बायोडाटा देखिए, इनका जन्म जो है 12 अप्रैल 1482 को चित्तौड़गढ़ में हुआ था। राजतिलक 24 मई 1509 को हुआ था। 19 वर्ष तक इनका शासनकाल रहता है और सर्वाधिक शासनकाल की महाराणा कुंभा जो हैं, जिन्होंने 35 वर्ष का शासनकाल जो है जिनका रहा है, जो कि मेवाड़ में सर्वाधिक शासनकाल माना जाता है महाराणा कुंभा का, और 19 वर्ष का शासन रहा है राणा सांगा का। ज्योतिषी देखिए भीमल गांव की चारण जाति की पुजारिन थी, इसी ने भविष्यवाणी की थी कि राणा ही सांगा बनेंगे। ठीक है, इसी वजह से उत्तराधिकार के लिए जो है युद्ध होता है, संघर्ष भाइयों में रहता है। 1509 में अजमेर के कर्मचंद पवार की सहायता से राणा सांगा को मेवाड़ राज्य प्राप्त हुआ था। तो देखिए, जब ये अजमेर चले जाते हैं तो क्या करते हैं, राजपूती सेना जो है कर्मचंद पवार की सहायता से इकट्ठी करते हैं और वापस आकर जो है यहाँ मेवाड़ पर शासन करते हैं। तो याद रखना है इनका नाम कि अजमेर के किस शासक की वजह से राणा सांगा मेवाड़ के राजा बने, तो कौन है? कर्मचंद पवार। ठीक है, कर्नल जेम्स टॉड कहते हैं कि राणा सांगा सैनिकों का भग्नाशेष है, शरीर पर इनके 80 घाव थे खानवा के युद्ध में। तो एक ये लाइन है कि राणा सांगा सैनिकों का भग्नाशेष है, एक एग्जाम में पूछी जा सकती है कि किस शासक के बारे में कहा है कर्नल जेम्स टॉड ने कि सैनिकों का भग्नाशेष है, तो वह कौन है? राणा सांगा। तो देखिए, खानवा के युद्ध में इनके शरीर पर कितने घाव थे? 80 घाव थे। इसके लिए जाने जाते हैं राणा सांगा। उच्च श्रेणी के राजा, सात उच्च श्रेणी के राजा, नौ राव, 104 सरदार सदैव राणा सांगा की सेवा में रहते थे। यह भी कहा गया है कर्नल जेम्स टॉड के द्वारा। हरविलास शारदा कहते हैं इनकी तारीफ में कि मेवाड़ के महाराणाओं में राणा सांगा सर्वाधिक शक्तिशाली शासक हुए। इन्होंने अपने पुरुषार्थ के द्वारा मेवाड़ को उन्नति के शिखर पर पहुंचाया। हालांकि मेवाड़ में देखिए राणा कुंभा, महाराणा प्रताप, ठीक है, तो ये भी बहुत सर्वाधिक शक्तिशाली शासक हुए हैं। तो लेकिन हरविलास शारदा ने किसके बारे में कहा है? राणा सांगा के बारे में कहा है कि ये मेवाड़ के महाराणाओं में सर्वाधिक शक्तिशाली शासक हुए हैं। राणा सांगा को उपाधि जो है हिंदू पथ की प्राप्त थी। याद रखिएगा कि राणा सांगा की उपाधि थी हिंदू पथ। अब देखिए 1509 ईस्वी में राणा सांगा का किसके साथ संघर्ष होता है? मालवा के सुल्तान है नासरुद्दीन, इसकी क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है। तो यहाँ पर भी उत्तराधिकार के लिए युद्ध छिड़ जाता है। महमूद खिलजी सेकंड क्या करता है कि राजपूत सरदार मेदिनी राय के सहयोग से, मेदिनी राय के सहयोग से मालवा का शासक बन जाता है। यानी राणा सांगा के समय मालवा के सुल्तान कौन है? नासरुद्दीन है, और उसके बाद है महमूद खिलजी सेकंड। और मेदिनी राय जो है तो उसका जो रौब है वहां मालवा में ज्यादा उच्च हो जाता है, तो वह वहां का अप्रत्यक्ष शासक बन जाता है। लेकिन जो मालवा के जो अमीर थे उनको ये चीज पसंद नहीं आई, मेदिनी राय पसंद नहीं आया, तो उन्होंने उसे गद्दी से हटा दिया और मेदिनी राय जो है यहाँ से राणा सांगा के पास चला जाता है, उसकी शरण ले लेता है। तो इसी वजह से मेवाड़ और मालवा के बीच में युद्ध होता है।
तो 1511 ईस्वी में युद्ध होता है राणा सांगा और महमूद खिलजी सेकंड के बीच में। याद रखना है, महमूद खिलजी सेकंड है यहाँ पर, और जब महाराणा कुंभा हमने पढ़ा था तो वहां महमूद खिलजी फर्स्ट था। तो 1511 ईस्वी में मालवा के महमूद खिलजी सेकंड राणा सांगा के बीच में युद्ध होता है, जिसमें महमूद खिलजी को हार का सामना देखना पड़ता है। राणा सांगा द्वारा मेदिनी राय को गागरोन दुर्ग जो है वह सौंप दिया जाता है। दिल्ली का सुल्तान था सिकंदर लोदी, ठीक है, तो उसके समय दिल्ली के जो इलाके थे उन पर अधिकार करना जो है शुरू कर दिया था राणा सांगा ने। लेकिन क्या हुआ, राज्य की जो निर्बलता के कारण सांगा के साथ संघर्ष के लिए तैयार नहीं हो सके राज्य जो भी थे। सिकंदर लोदी के जो उत्तराधिकारी था इब्राहिम लोदी, इसने क्या किया, 1517 में मेवाड़ पर आक्रमण कर दिया। तो यहाँ पर याद रखिएगा कि महाराणा सांगा के समय में जो दिल्ली के सुल्तान थे सिकंदर लोदी था, और उसके बाद ही कौन था, इब्राहिम लोदी, ठीक है, उसी का उत्तराधिकारी था इब्राहिम लोदी। तो इसके साथ युद्ध होता है खातौली का युद्ध 1517 ईस्वी में, और ये खातौली कहाँ है, कोटा में है, ठीक है। और इस युद्ध में जो राणा सांगा है वो क्या रहते हैं, विजयी रहते हैं, और इब्राहिम लोदी पराजित हो जाता है। तो और इस युद्ध में जो सांगा है उनका बायां हाथ भी कट जाता है, ठीक है, और जो घुटने हैं वहां पर तीर वगैरह भी लग जाते हैं, जिससे कि जो राणा सांगा है वो है लंगड़े भी हो जाते हैं। तो ये चीज याद रखिएगा। और खातौली का जो युद्ध होता है उसकी पराजय का बदला लेने के लिए 1518 ईस्वी में दोबारा से क्या होता है, इब्राहिम लोदी दोबारा आक्रमण करता है। 1518 ईस्वी में इसे बाड़ी का युद्ध कहा जाता है, यह धौलपुर में है, और फिर भी इब्राहिम लोदी यहाँ पर भी पराजित होता है। तो अब एग्जाम में क्या पूछा जाएगा कि राणा सांगा जो हैं उनके साथ इब्राहिम लोदी के कितने युद्ध होते हैं, तो आपका आंसर होना चाहिए दो युद्ध होते हैं। कौन कौन सा, एक तो खातौली का युद्ध, दूसरा हमने देखा बाड़ी का युद्ध, ठीक है। नेक्स्ट देखिए 1519 का गागरोन का युद्ध। तो गागरोन जो कि मेदिनी राय को सौंप दिया था राणा सांगा ने, अब यहाँ युद्ध होता है, आक्रमण जो है गागरोन दुर्ग पर, हार का सामना यहाँ पर महमूद खिलजी सेकंड करता है। तो गागरोन के युद्ध जो कि 1519 में होता है, तो यहाँ पर भी महमूद खिलजी क्या करता है, राणा सांगा पर आक्रमण करता है, लेकिन यहाँ पर दोबारा से उसे हार का सामना करना पड़ता है। सुल्तान जो है इसको बंदी बना लेता है और कुछ समय तक इसको अपने पास रखता है, ठीक है, और फिर क्या करता है, इसे मुक्त कर देता है और मालवा दोबारा वापस दे देता है।
तो देखिए राणा सांगा जो हैं उनके साथ जो है ऐसा हर साल हुआ है कि कभी भी वो शांत नहीं बैठे हैं, किसी न किसी का आक्रमण जो है उनके ऊपर हुआ है या राणा सांगा के द्वारा युद्ध जो है वह किया गया है। तो इनका संघर्ष जो है वह चलता ही रहा था। अब देखिए क्या होता है कि सांगा के समय जो है गुजरात और मेवाड़ के बीच में क्या संघर्ष का जो कारण था वो ईडर का प्रश्न था। ईडर के राव भाणा थे या राव भाण थे, ठीक है। तो आपको कई किताबों में भाणा लिखा मिलेगा या भाण लिखा मिलेगा कि ईडर के राव भाणा जो होते हैं यहाँ पर भी उत्तराधिकार के लिए युद्ध होता है। यहाँ पर इसके पुत्र होते हैं रायमल और भारमल। तो इनमें आपसी लड़ाई होती है जिसमें जो रायमल होता है इसका साथ कौन देते हैं, राणा सांगा देते हैं। तो ईडर राज्य हस्तक्षेप से सांगा का गुजरात के सुल्तान से टकराव शुरू हो जाता है और जिसमें किसी को भी सफलता नहीं मिलती है। पंजाब के गवर्नर दौलत खां लोदी ने बाबर को भारत आने का न्योता दिया कि वह आए और इब्राहिम लोदी पर आक्रमण करे, क्योंकि इब्राहिम लोदी जो है वो बार-बार वापस आकर क्या करता था, आक्रमण करता था, ठीक है, कभी भी ये हार नहीं मानना चाहता था। तो यहाँ पर बाबर को न्योता देने वाले कौन हैं, दौलत खां लोदी। तो ये बाबर को कहते हैं कि आए और इब्राहिम लोदी पर आक्रमण करे। यहाँ तक कि ऐसा भी लिखा हुआ मिलता है कि इब्राहिम लोदी जो है इसको आक्रमण करने के लिए राणा सांगा भी कहते हैं बाबर को। फरगना के बाबर की तुर्की भाषा में है आत्मकथा बाबरनामा। याद रखिएगा, बाबरनामा जो है बाबर की तुर्की भाषा में लिखी हुई आत्मकथा है। इसमें बाबर क्या लिखते हैं कि मैंने राणा सांगा से इब्राहिम लोदी को पानीपत का युद्ध इसमें पराजित करने के लिए सहायता मांगी कि राणा सांगा मेरी हेल्प करेंगे, किंतु सांगा ने क्या किया, इनकार कर दिया। तो अब क्या करेगा बाबर कि सबसे पहले तो उसे बुलाया ही गया था इब्राहिम लोदी को हराने के लिए, तो सबसे पहले उसको हराएगा और उसके बाद किसको हराएगा, राणा सांगा को हराएगा। तो इसी कारण बाबर का पहला टारगेट जो है वह कौन था, इब्राहिम लोदी, और दूसरा राणा सांगा बने थे। अब आता है 21 अप्रैल 1526 हरियाणा पानीपत का युद्ध। अब ये युद्ध जो है वह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपके क्वेश्चन जो है वह आता है। 1526 में ही बाबर ने पानीपत के युद्ध में इब्राहिम लोदी को हराकर आगरा पर अधिकार किया था, फिर दिल्ली पर भी अधिकार किया था और मुगल सत्ता की स्थापना की थी, ठीक है। लोदी वंश की समाप्ति जो है पानीपत के युद्ध में ही हो जाती है। और एक तरफ देखिए बाबर है, मुगल शासक बाबर, और दूसरी तरफ दिल्ली का सुल्तान इब्राहिम लोदी है। और यहाँ पर आक्रमण होता है, इब्राहिम लोदी जो है बाबर के सामने नहीं टिक पाता है और युद्ध भूमि में ही इसकी मृत्यु हो जाती है और बाबर दिल्ली में मुगल वंश की स्थापना कर देता है। तो दिल्ली सल्तनत काल में गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश और सैयद वंश और अंत में लोदी वंश, इसकी समाप्ति हो जाती है, ठीक है। लेकिन आप लोग एक दो लाइनें जो है वो ये याद रखिएगा।
कि राणा सांगा जो हैं उनका इब्राहिम लोदी के साथ दो युद्ध होते हैं, महमूद खिलजी जो हैं मालवा के उनके साथ एक युद्ध होता है महमूद खिलजी सेकंड के साथ। तो अब यहाँ पर मुगल वंश की स्थापना हो चुकी है। यहाँ पर देखिए बयाना का युद्ध 16 फरवरी 1527 को होता है, जिसमें मुगल शासक बाबर है और उसकी तरफ से लड़ने वाला है सेनापति मेहंदी हसन और दूसरी तरफ है मेवाड़ के राणा सांगा। तो यहाँ बयाना के युद्ध में क्या होता है कि मेहंदी हसन द्वारा जो है राणा सांगा पर आक्रमण किया जाता है, लेकिन यहाँ पर राणा सांगा जो हैं वो क्या होते हैं, विजयी हो जाते हैं। तो अब तक राणा सांगा जो हैं विजय होते ही आए हैं। अब तो बाबर क्या करेगा कि दोबारा से आक्रमण की योजना बनाता है, क्योंकि इतने शक्तिशाली जो राजा है जिन्होंने सभी जितने भी जो क्षेत्र थे, जो भी राजपूत शासक थे उनको अपने साथ मिलाया हुआ था। यहाँ तक कि कहा जाता है, कर्नल जेम्स टॉड ने भी ये बात कही थी कि जो महाराणा सांगा थे वो हमेशा सात उच्च श्रेणी के राजा, नौ राव, 104 सरदार सदैव राणा सांगा की सेवा में रहते थे। तो अब इतने शक्तिशाली जो शासक हैं उनको हराना इतना आसान नहीं है। तो बाबर क्या करता है, दोबारा से आक्रमण की सोचता है। तो अब ये क्या करेगा कि अपने राज्य में कुछ परिवर्तन करेगा। तो यहाँ पर सैनिकों को सोमरस जो है उसका त्याग करने को कहता है, कोई सोमरस वगैरह नहीं लिया जाएगा, कोई टैक्स नहीं होगा और जिहाद का नारा, यानी कि हमारे जो भी दुश्मन हैं उन पर क्या किया जाए, सीधा अटैक कर दिया जाए। तो इस तरीके से बाबर क्या करता है, नारा देता है। बाबर यहाँ पर देखिए दो पद्धतियां अपनाता है, एक तुगलुमा पद्धति और दूसरी तोपखाना पद्धति। तो तोपखाना पद्धति जिसे हम उस्मानी पद्धति भी कहते हैं, तो तुगलुमा पद्धति जो कि इसने मंगोलों से सीखी थी और तोपखाना पद्धति ईरानियों से सीखी थी। और यहाँ पर तोपची जो हैं अली और मुस्तफ़ा, इन दोनों के नाम आपको बहुत अच्छे से याद रखने हैं। अली और मुस्तफ़ा जो थे मुख्य तोपची थे बाबर के तोपखाना पद्धति के, ठीक है। अब आता है खानवा का युद्ध जो कि 17 मार्च 1527 को भरतपुर में हुआ था, ठीक है। तो इसके आगे का हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक जितना भी हमने पढ़ाया है उसे आप बार-बार रिवाइज करिएगा। जो भी सन है और जो भी नाम आए हुए हैं अभी तक, इनको आपको अच्छे से रट लेना है। यहाँ पर जितने भी फैक्ट हैं इसके अलावा आप लोगों को पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, लेकिन इनको आपको एक एक पॉइंट जो भी लिखवाया गया है यहाँ पर उनको आपको बहुत अच्छे से याद कर लेना है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.